बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to my channel Ishrat Akhtar. आज हम fish ka salan बनाएंगे। fish को सुबह ही मैंने नमक लगा कर रख दिया था और उसको धो के अच्छी तरह वॉश कर लिया। अब ये दो किलो fish है, दो बड़े प्याज हैं, दो बड़े टमाटर हैं, हरी मिर्ची हैं, लहसुन है, अदरक है और kasuri methi है। अब हम प्याज में दो बड़े कप तेल के डालेंगे और प्याज को लाल होने के लिए रख देंगे। फिर हम इसके अंदर अदरक डालेंगे, लहसुन डालेंगे, हरी मिर्ची साथ में ही लाल करेंगे अच्छी तरह से। ये अच्छी तरह से लाल हो गई है। इसके बाद हम सारे प्याज को निकाल कर टमाटरों के साथ हम इसको मिक्सर में डाल के अच्छी तरह से इसको हम ग्राइंड कर लेंगे और इसको फिर वापस हम तेल में डाल देंगे। ये इसका मिक्सर तैयार हो गया और हमने इसको वापस तेल में डाल दिया। अब आधी चमची हल्दी और इसमें मिर्चें जाएंगी, एक बड़ा चमचा मिर्चों का, काली मिर्ची आधी चमची। और अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करें। नमक हम इसमें डालेंगे सिर्फ आधी चमची, क्योंकि इसमें fish में भी नमक होता है। अब इसको अच्छी तरह ये मसाला भुन गया है और इसके अंदर जब ये मसाला भुन जाए अच्छी तरह तो इसमें आपने fish डालनी है। अब ये देखिए अच्छी तरह से ये मसाले ने घी छोड़ दिया और ये मसाला तैयार है। अब हम इसमें एक एक पीस करके सारी fish को इसमें मसाले में डालेंगे। अब ये अच्छी तरह इसको हम चम्मच चलाएंगे ताकि इसमें जो machli में पानी होता है वो अच्छी तरह से खुश्क हो जाए और मसाला अपना घी छोड़ दे। ये देखें बड़े प्यार से ऐसे ऐसे हिलाएं आराम से। ये देखें इसने fish ने ना अच्छी तरह से भुन रही है और मसाले ने अपना घी छोड़ना शुरू कर दिया है। ये सारा घी इसका ठीक हो गया है और ये देखें मसाले में अच्छी तरह से ये fish अच्छी तरह से भुन गई है।
ये देखें, अब ये fish बिल्कुल ठीक है। अब हम इसके अंदर पानी डालेंगे। मैंने तीन गिलास बीच में पानी डाला है, आप अपनी मर्ज़ी से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अच्छी तरह से ये चमचा चलाएं और इसको उबलने तक इसका वेट करें। ये देखें fish अब अच्छी तरह से पकना शुरू हो गई है और ये अब तैयार है। अब आपने इसके अंदर <coughs> आधा चमची गरम मसाला डालना है और साथ में kasuri methi डालनी है। ये आपकी fish तैयार है और ये आप सूप की तरह भी पी सकते हैं और रोटी के साथ भी आप खा सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो बेल बटन पर क्लिक करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you.